बच्चों, आज मैं आपको लक्षण गीत किसे कहते हैं, इसके बारे मैं बताऊंगे, लक्षण गीत गायन शली है, इस गीत में राग के लक्षण का वर्णन होता है, यानि कि राग की जो विशेष्टाएं हैं, लक्षण यानि विशेष्टाएं हैं, उस राग की विशेष्टाएं जिसमें की वो लक्षण की गायगा रहा है, राग की सारी विशेष्टाओं का वर्णन होता है, तो लक्षण गीत की रचना छोटे ख्याल की तरह होती है, जिस प्रकास से छोटे ख्याल में इस्थाई इंतरा दो भाग होते हैं वो लक्षण गीत में भी होते हैं और जिन तालों में मध्यमलय से ख्याल गाए जाते हैं जैसे कि तीन ताल है जब ताल एक ताल इन सभी तालों में लक्षण गीत भी गाए जाते हैं इस गीत में लक्षण ग समय, राग की जाती, आदी सभी विशेष्टाओं का वर्णन होता है। इस कीत की रचना राग के स्वरों में होती है, यानि कि जो राग के स्वर होते हैं, उसी उनी स्वरों पर राग की विशेष्टाओं को गाया जाता है। इसके इस्थाई और अंतरा दो भाग होते हैं जिसमें की राग की सारी विशेष्टाओं आ जाते हैं। राग को सीखने के लिए उसका लक्षण गीत अगर हम याद करते हैं तो राग की हमें सभी जानकारी आसानी से प्राग तो जो होती है वो देर तक याद भी रहती हैं। अगर हम गीत के रूप में किसी चीज को या गध को या पद्य को याद करते हैं, तो वो हमें अधिक समय तक याद रहती है, तो इससे फादा रहता है कि आपको आसानी से सारी विशेष्टाइं सभज में आ जाती हैं और कापी लंबी समय तक आपको वो सारी बाते याद भी र राग आसावरी में सुना रही हूँ, वो आप सुनीर राग आसावरी लक्षणीर life life learning वो आप याद रख़्य浅नी तक आपको अद भी रख़ 122 ने सक आपकोषणीर भी दे र histó है दिक आपको आ सारा अपको वोस्त आपको ने संस्क्वों तक आपको आपको पिर्दी आप्राहर दिना तो देड़ा सासा रे मापदम अपगरे साधरी सासा रे मापदम अपगरे साधरी दो मल राखत गुनी जरने के दे कावत आसावरी दितिया प्रहर दिना कावत आसावरी दितिया प्रहर दिना मामा पदद सासा सारे मीशा सामा मामा पदद सासा सारे नी सासा ओड़ावा संपूरन जाती कहावत नी सारे धापा वगज दे सासा ओड़ावा संपूरन जाती कहावत नी सारे धापा आस्रय राग गुनी जग जानती आस्रय राग गुनी सब जानती आस्रय राग गुनी सब जानती आस्रय राग गुनी सब जानती इते राग जानती मपाण जानती कहावत जानती . भर जानती आस्रय राग दे जानती eyes भर गुनी डाट राग झानती जानती जगा प्ड़ावा खब जानती कहें। गावत आसावरी दितिया प्रहर दितिया प्रहर दिति गावत आसावरी दितिया प्रहर में तो इसका गायन समय भी बताया गया है इसके साथ इसकी जाती भी बताया गया है और यह आश्रह राग है तो यह सारी विशेश्टाइं और किस प्रकार से इसमें स्वर्ग लगते हैं राग आसावरी में यह सब ही बातें आपने लक्षण गीत में सुनी और समझी, तो बच्चों इस प्रकार से जो राग की विशेष्टाइं हैं, जो राग का संपूर पर्चा है, लगभग पूरा ही पर्चा या इसकी मुख्य विशेष्टाइं आपको लक्षण गीत में पता चलती हैं, तो इसी को लक्षण गीत कहते हैं, यानि राग की कि शेष्टाय बताने वाला जो गीत हम गाते हैं, जो किसी ताल में बना हुआ होता है, उसे लक्षण गीत कहते हैं. आशा करती हूँ आपको ये समझ में आया होगा और आप इसको अधिक समय तक याद रख सकते हैं, तो आज इतना ही, नमस्कार.